इस वीडियो के स्पॉन्सर है Tenorshare WhatsApp ट्रांसफ़र। अगर आपके Android का WhatsApp डेटा आपको लेटेस्ट iPhone 13 में ट्रांसफ़र करना है तो पहले तो आपको पीसी या मैक पे इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना होगा। आपके Android में डेवलपर ऑप्शंस को अनेबल कर कर यूएसबी डीबगिंग को ऑन कर लेना होगा। फिर आपको अपने पीसी पे कुछ इस तरह का लेआउट देखने को मिलेगा, जहां पे आपको पुराना Android डिवाइस और आईफोन कनेक्टेड दिखाई देगा। सेकंड स्टेप के लिए आपको जाना होगा अपने WhatsApp के सेटिंग्स में, उसमें जाकर आपको जो चैट्स पे टैप करना होगा और चैट्स में जाकर आपको चैट का बैकअप लेना होगा। उस पर आपको गूगल ड्राइव पे नेवर सेट कर देना है और यहाँ पे बैकअप आपको पूरा कर लेना है। जैसे ही ये बैकअप हो जाएगा आपको इस तरह की स्क्रीन दिखाई देगी। कंटिन्यू करने के बाद जितने भी आपके मैसेजेस है, जितनी भी चैट्स है, इमेजेस हो या वीडियोस हो, वो पूरी की पूरी जो है वो ट्रांसफ़र होने के लिए तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हो टोटल 7000 से ज़्यादा मैसेजेस जो है वो अभी ट्रांसफ़र होना शुरू हो चुके हैं। और जैसे ही ये ट्रांसफ़र हो जाएगा आपको जो अपना WhatsApp नंबर है उसे अपने आईफोन में एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद जो आपको कोड आएगा, जो ओटीपी होगा, उसे एंटर कर लेना है। और एक बार जो ये प्रोसीजर हो जाएगी आपका जो आईफोन है वो ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट हो जाएगा। पूरे प्रोसीजर में थोड़ा सा टाइम ज़रूर से लग जाता है, बट एक बार जब ये कंप्लीट हो जाएगा पूरे आपका Android का WhatsApp डेटा आपके लेटेस्ट iPhone 13 में आपको देखने को मिल जाएगा। तो पूरे चैट्स जो है वो यहाँ पे आ चुके हैं। इस सॉफ्टवेयर की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ पे आप जाकर इस सॉफ्टवेयर को चेकआउट ज़रूर से कर सकते हो। तो iPhone 13 को लॉन्च हुए अब तीन महीने हो चुके हैं और आज की वीडियो में करने वाले हैं इसका एक क्विक रिव्यू। देखते हैं कि इस पे एटी थाउजेंड स्पेंड करना वर्थ इट है या नहीं। सो लेट्स बिगिन. तो पहले बात करते हैं डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की। तो यहाँ पे हमें बहुत ही प्रीमियम किस्म की बिल्ड क्वालिटी देखने को मिल जाती है। इन हैंड फीलिंग बहुत ही प्रीमियम देखने को मिलती है। साइड से यहाँ पे फ्लैट दिए गए हैं जिसकी मदद से जो इन हैंड ग्रिप है बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है। राइट साइड में है पावर बटन, लेफ्ट साइड में है वॉल्यूम कीज और उसी के ऊपर है एक साइलेंट स्विच। ऊपर की साइड आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलता। नीचे की साइड है लाइटनिंग पोर्ट, सेकेंडरी माइक्रोफोन और एक single speaker grill. Front side हमें एक नॉच देखने को मिलती है, उसी के अंदर फेस आईडी के सारे सेंसर्स दिए गए हैं और एक सेल्फी कैमरा भी देखने को मिलता है। इस बार जो ईयर पीस है वो ऊपर की तरफ शिफ्ट किया गया है जिसमें हमें सेकेंडरी स्पीकर देखने को मिलता है। और यहाँ पे जो ईयर पीस है उसे ऊपर की तरफ शिफ्ट करने की वजह से नॉच का साइज जो है वो हमें थोड़ा सा अब छोटा देखने को मिल जाता है, जो कि एक अच्छा लुक दे देता है प्रीवियस iPhone 12 के कंपैरिजन में। तो ओवरऑल डिज़ाइन और बिल्ड तो बहुत ही अच्छी है। फ्रंट में हमें सेरेमिक शील्ड की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है जो कि इसे बहुत ही ज़्यादा टफ बना देती है। हालांकि यहाँ पे स्क्रैचेस बहुत ही जल्दी लग जाते हैं, इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा एक टेम्पर्ड ग्लास जरूर से यूज़ करें। यहाँ पे जो मैंने टेम्पर्ड ग्लास यूज़ किया है वो है Spigen का EZ Fit Tempered Glass. और यहाँ पे मैं एक अच्छा सा केस भी यूज़ कर रहा हूँ जो कि आता है CASEOLOGY की तरफ से। तो डेफिनेटली आपको इस डिवाइस को प्रोटेक्ट करने के लिए एक केस और टेम्पर्ड ग्लास तो यूज़ करना ही चाहिए। इन दोनों ही Accesories की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब बात करें डिस्प्ले की, तो यहाँ पे हमें देखने को मिलता है 6.1 इंचेस का OLED पैनल, जिसमें हमें रिफ्रेश रेट दिया गया है 60 हर्ट्ज का। हालांकि 60 हर्ट्ज होने के बाद भी यहाँ पे जो डिस्प्ले की स्मूथनेस है बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है। iOS की ऑप्टिमाइजेशन इतनी अच्छी है कि यहाँ पे Android के कंपैरिजन में स्मूथनेस आपको बहुत ही अच्छी देखने को मिलती है। फिर भी मुझे लगता है 80,000 के प्राइस के हिसाब से एटलीस्ट यहाँ पे 90 हर्ट्ज डिस्प्ले तो देना ही चाहिए था, क्योंकि iOS की ऑप्टिमाइजेशन और smoothness plus 90 hertz refresh rate इस फोन को एक परफेक्ट पैकेज बना दे सकता था।
हालांकि यहाँ पे दो इंप्रूवमेंट्स की गई है डिस्प्ले में। यहाँ पे जो डिस्प्ले है इस बार हमें थोड़ा सा ब्राइटर देखने को मिल जाता है 12 के कंपैरिजन में, और यहाँ पे जो नॉच का साइज़ है वो छोटा कर दिया गया है। हालांकि मुझे नहीं लगता कि इतना कुछ फ़र्क पड़ने वाला है नॉच के साइज़ से, क्योंकि यहाँ पे हमें बैटरी परसेंटेज अभी भी स्टेटस बार में दिखाई नहीं देता। तो यहाँ पे नॉच का जो यूज़ है वो इतना कुछ खास हमें देखने को नहीं मिलता, बट जो ओवरऑल जो डिस्प्ले की ब्राइटनेस है वो इंप्रूव हो चुकी है, वो डेफिनेटली एक अच्छी इंप्रूवमेंट की गई है। बात करें परफॉर्मेंस की तो यहाँ पे हमें एप्पल का लेटेस्ट ए फिफ्टीन बायोनिक चिपसेट देखने को मिलता है, फोर जी बी की रैम है और वन ट्वेंटी एट जी बी की स्टोरेज के साथ ये वेरिएंट स्टार्ट होता है। परफॉर्मेंस के मामले में आपको कुछ भी इश्यूज देखने को नहीं मिलेगा। ऑफकोर्स ये एक आईफोन है तो डेफिनेटली परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी है। एप्पल की ऑप्टिमाइजेशन इतनी ज़्यादा अच्छी है कि यहाँ पे तीन चार साल पुराना आईफोन भी आपको सेम तरह की स्मूथनेस आज भी दे सकता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे परफॉर्मेंस में कोई भी इश्यूज नहीं है। iPhone one of the best माने जाते हैं गेमिंग के लिए भी। तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको डे टू डे यूजेस में कोई भी लैग स्टटर देखने को नहीं मिलेगा, जो कि हमें यूजुअली Android फ़ोन्स में देखने को मिलता है। और गेमिंग के मामले में भी ये फ़ोन बहुत ही अच्छा आपको परफॉर्मेंस दे देगा। अब बात करें कैमरास की तो डेफिनेटली कैमरा परफॉर्मेंस जो है वो 12 के कंपैरिजन में अच्छी हो चुकी है, बट यहाँ पे जो नॉर्मल कंज्यूमर है उसको कैमरा परफॉर्मेंस में कोई भी फर्क देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे सिर्फ हमें थोड़ी इंप्रूवमेंट्स देखने को मिल जाती है। पहली जो इंप्रूवमेंट है वो है मेन सेंसर। यहाँ पे जो मेन सेंसर है वो हमें same to same last year के iPhone 12 प्रो मैक्स की तरह देखने को मिल जाता है। ट्वेल्व एम पी का सेंसर है और उसमें दी गई है सेंसर शिफ्ट ओ I S stabilization, जो कि हमें लास्ट ईयर के फ्लैगशिप आईफोन में देखने को मिली थी। उसी के साथ में है ट्वेल्व मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, जिसमें हमें जो लो लाइट परफॉर्मेंस है वो इस बार इंप्रूव देखने को मिलती है। उसी के साथ डिफरेंट फोटोग्राफिक स्टाइल्स और सिनेमैटिक मोड जैसे फीचर्स हमें देखने को मिलते हैं, जो कि iPhone 12 सीरीज में नहीं है। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो कैमरा परफॉर्मेंस है वो इंप्रूव हो चुकी है, बट इतनी कुछ ज़्यादा खास इंप्रूवमेंट हमें देखने को नहीं मिलती। स्पेशली जो फ्रंट कैमरा है वो तो हमें सेम ही iPhone 12 की तरह ही दिया गया है। तो ओवरऑल कैमरा वर्डिक्ट की बात करें तो definitely iPhone one of the best माने जाते हैं कैमरा परफॉर्मेंस के लिए। स्पेशली जो वीडियो रिकॉर्डिंग की कैपेबिलिटीज़ होती है आईफोन की वो कहीं ज़्यादा बेटर होती है Android के कंपैरिजन में। तो डेफिनेटली ओवरऑल अगर आप एक अच्छा कैमरा वाला फ़ोन ढूंढ रहे हो एटी थाउजेंड के आसपास तो iPhone 13 को आप आँख बंद करके ले सकते हो। हालांकि मैं यहाँ पे इसका एक डिटेल कैमरा रिव्यू नहीं करने वाला क्योंकि वीडियो की लेंथ बहुत बढ़ जाएगी, इसलिए आप किसी और की वीडियोस चेक कर सकते हो। बात करें बैटरी की तो यहाँ पे बहुत ही अच्छी इंप्रूवमेंट की है 12 के कंपैरिजन में। इस बार जो है हमें बैटरी कैपेसिटी है वो इंक्रीज देखने को मिल जाती है। 3240 मिली एम्पियर्स की बैटरी दी गई है और सेम हमें 20 वॉट की चार्जिंग देखने को मिलती है। नॉर्मल यूज़ पे तो एक से डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप आपको ये फ़ोन आराम से दे देगा। अगर आप थोड़ी सी गेमिंग भी करते हो तो full one day battery life आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि बहुत ही अच्छी इंप्रूवमेंट है iPhone 12 के कंपैरिजन में। बात करें चार्जिंग स्पीड्स की तो डेफिनेटली Android फ्लैगशिप्स के कंपैरिजन में आपको जो चार्जिंग का आउटपुट है वो थोड़ा सा कम लग सकता है, बट यहाँ पे जो बैटरी कैपेसिटी है वो भी छोटी दी गई है, इसकी मदद से जो चार्जिंग स्पीड है वो आपको डिसेंट सी ही देखने को मिल जाती है। तो ओवरऑल चार्जिंग स्पीड बहुत ज़्यादा स्लो भी नहीं है और बहुत ज़्यादा फास्ट भी नहीं है। और iPhone 12 सीरीज की तरह ही iPhone 13 के बॉक्स में भी हमें चार्जर देखने को नहीं मिलता, तो आपको एप्पल का ट्वेंटी वॉट चार्जर सेपरेटली खरीदना पड़ेगा, जिसके लिए आपको टू थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा स्पेंड करने पड़ेंगे। तो डेफिनेटली यहाँ पे बहुत सारे लोग इससे निराश है, बट अब क्या करें, आईफोन लेना है तो चार्जर भी सेपरेटली लेना ही पड़ेगा। बात करें सॉफ्टवेयर की तो यहाँ पे हमें iOS देखने को मिल जाता है। अभी मेरे फ़ोन पे करंटली iOS 15.2 रन कर रहा है। एक बात जो एप्पल की अच्छी है कि यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट्स बहुत ही कंसिस्टेंटली और बहुत ही क्विकली आपको देखने को मिल जाते हैं। छः साल पुराने आईफोन को भी अभी तक अपडेट देखने को मिल रहे हैं, तो ये एक बहुत ही बढ़िया बात है। इस फ़ोन पे भी डे वन पे सारे अपडेट्स आ जाते हैं सारे ही आईफोन्स पे, तो ये एक बात जो अच्छी है कि Android के कंपैरिजन में अपडेट्स बहुत ही फास्ट और कंसिस्टेंट होते हैं। सॉफ्टवेयर बग्स और इश्यूज़ तो हमें इस फ़ोन में भी देखने को मिल ही जाते हैं, बट यहाँ पे एप्पल जो है वो जल्द से जल्द इन्हें सॉल्व करने की कोशिश भी कर देता है। Android कंपनीज़ में यहाँ पे अपडेट्स आने में बहुत ही ज़्यादा देर लगती है और अगर बग्स भी आए तो उसे दो तीन महीने बाद वो फिक्स कर देते हैं। तो इस मामले में एप्पल बहुत ही ज़्यादा अच्छा है Android के कंपैरिजन में। बट यहाँ पे अगर कुछ नेगेटिव चीज़ों की बात करें तो Android की तरह यहाँ पे आपको फ्रीडम देखने को नहीं मिलता, ना ही यहाँ पे कुछ अच्छी खासी कस्टमाइजेशन की सेटिंग्स दी गई है। तो डेफिनेटली यहाँ पे छोटी छोटी जो चीज़ें हैं जो कि Android में आप ईजिली कर सकते हो, वो बहुत ही हार्ड वे में आपको iOS पे करनी पड़ेगी। तो अगर आप एग्जिस्टिंग Android यूज़र हो और आईफोन पे स्विच करने वाले हो तो स्टार्टिंग में आपको थोड़ी इश्यूज़ तो देखने को मिल ही जाएंगे, बट धीरे धीरे आप इसे यूज़ टू हो जाओगे। तो ओवरऑल सॉफ्टवेयर के मामले में बहुत ही अच्छा फ़ोन ये आपको देखने को मिलता है। फाइनली बात करें प्राइसिंग और कंक्लूजन की, तो यहाँ पे इंडिया में इसकी प्राइस है seven nine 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 zero यानी eighty thousand rupees for one twenty eight G B model. Last year के कंपैरिजन में एक बात अच्छी है कि यहाँ पे starting model one twenty eight G B के साथ में देखने को मिलता है। लास्ट ईयर iPhone 12 का जो बेस वेरिएंट था वो था सिक्सटी फोर जी बी वाला। तो ऑफकोर्स इंडियन प्राइसिंग आपको थोड़ी सी एक्सपेंसिव देखने को मिल जाती है, क्योंकि यहाँ पे एप्पल इन फ़ोन्स को इंपोर्ट करता है, इसकी वजह से जो इंपोर्ट ड्यूटीज़ है और जो टैक्सेस है उन्हें गवर्नमेंट को पे करने पड़ते हैं, जिसकी वजह से आईफोन्स इंडिया में बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं। फिर भी अगर आप एग्जिस्टिंग Android यूज़र हो और आपका बजट एटी थाउजेंड पे है और आपको एक नए आईफोन पे स्विच करना है तो आप डेफिनेटली iPhone 13 को चेकआउट कर सकते हो। या फिर अगर आप एक एग्जिस्टिंग आईफोन यूज़र हो, आईफोन 11 या फिर उसके नीचे के जो भी आईफोन मॉडल्स है अगर आप वो यूज़ कर रहे हो तो डेफिनेटली iPhone 13 एक वर्दी अपग्रेड हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे आपको एक अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, बहुत ही ब्राइटर डिस्प्ले दी गई है, नॉच की साइज़ भी छोटी कर दी गई है, कैमरास बहुत ही इंप्रूव आपको देखने को मिल जाते हैं और बैटरी लाइफ भी बहुत ही अच्छी आपको देखने को मिल जाएगी आईफोन 11, आईफोन 10R या फिर पुराने आईफोन्स के कंपैरिजन में। अगर आप iPhone 12 यूज़ कर रहे हो तो मुझे नहीं लगता कि ये एक वर्दी अपग्रेड होगा। हालांकि यहाँ पे थोड़ी इंप्रूवमेंट्स तो आपको ज़रूर से देखने को मिल ही जाती है, ब्राइटर डिस्प्ले दिए गए हैं, स्मॉलर नॉच दी गई है, iPhone 12 के कंपैरिजन में जो वीडियो स्टेबलाइजेशन है वो अच्छी है, कैमराज अच्छे दिए गए हैं, बैटरी लाइफ अच्छी है और स्पीकर की क्वालिटी भी अच्छी देखने को मिलती है। बट ये एक बहुत ही माइनर इंप्रूवमेंट्स है, तो iPhone 12 के कंपैरिजन में आपको 13 लेने के बाद इतनी कुछ ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स देखने को नहीं मिलेगी। तो अगर आप iPhone 12 यूज़ कर रहे हो तो अभी के लिए आप उसे ही यूज़ कीजिएगा, iPhone 14 या फिर 15 पे आप स्विच कर सकते हो। तो ओवरऑल वर्डिक्ट की अगर बात करें तो मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है कि किन लोगों को iPhone 13 लेना चाहिए और किन लोगों को नहीं। तो यहाँ पे आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको 80,000 स्पेंड कर कर iPhone 13 लेना चाहिए या नहीं। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आपका कोई सवाल हो इसी डिवाइस से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। इसी तरह की लेटेस्ट अनबॉक्सिंग्स और रिव्यूज़ देखने के लिए मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।